एक वीडियो से आखिर चैनल मोनेटाइज कैसे हो जाता है? आखिर इस तरह के वीडियोस में होता क्या है? आप इस तरह का वीडियोस कैसे बना सकते हैं? और क्या ऐसा करने से आपका चैनल भी सिर्फ एक वीडियो में मोनेटाइज हो सकता है? आज के इस खास वीडियो में हम इन्हीं सवालों के रहस्य से पर्दा उठाने वाले हैं। प्रणाम दोस्तों, जय हिंद। एक वीडियो से आखिर चैनल मोनेटाइज कैसे हो जाता है? तो दोस्तों, बात एक, दो, पाँच, सात, दस वीडियोस की नहीं है। बात है अपॉर्चुनिटी की, बात है नब्ज पकड़ने की, बात है कि वो एक वीडियो कैसा था, आपको उसकी सही ऑडियंस मिली भी थी या नहीं। वीडियो सभी अच्छे होते हैं, आपने देखे होंगे YouTube पर। अगर आप बहुत ज़्यादा वीडियोस देखते हैं, रिसर्च करते हैं अपना कंटेंट बनाने के लिए, और अगर आप कुछ ऐसे टॉपिक्स के वीडियो देखते हैं जो कि आपके चैनल से रिलेटेड नहीं है, तो भी आपने देखे होंगे कि बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस पड़े हैं YouTube पर, बहुत अच्छा टैलेंट पड़ा है YouTube पर, जो कि प्रॉपरली एक्सपोज भी नहीं हुआ है, जिसको ऑडियंस भी नहीं मिली है। और आपने इसका बिल्कुल उल्टा ऐसे ऐसे वीडियोस भी देखे होंगे जिसमें कुछ नहीं है भाई। मैं किसी के कंटेंट की बेइज्जती या किसी को नीचा दिखाने की कोशिश नहीं कर रहा, हो सकता है उन्होंने अपने मुताबिक अच्छा ही कंटेंट बनाया हो, लेकिन हमने ये देखा है, आपने, हमने सबने ये देखा है कि ऐसा ऐसा कंटेंट जिसमें कुछ भी नहीं है, यहां तक कि टाइटल में कुछ और लिखा, थंबनेल में कुछ और लिखा, जो लिखा है टाइटल थंबनेल में उससे रिलेटेड कंटेंट ही नहीं है, फिर भी वीडियो दबा कर चल रहा है। वो इसलिए क्योंकि वे लोग जानते हैं कि आपको क्या चाहिए, आपका टाइटल कैसा हो, आपका थंबनेल कैसा हो, और सबसे बड़ी बात आपका टॉपिक कैसा हो। तो दोस्तों अब बढ़ते हैं आगे। हमारा चैनल एम आई बी रिएक्ट्स, जो कि कल ही, जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, कल ही मोनेटाइज हुआ है, और उसे मोनेटाइज कराने में सिर्फ और सिर्फ इस एक वीडियो का योगदान है। योगदान तो बाकी वीडियोस का भी है। जिस तरह से टीम इंडिया जब जीतती है तो जीत पूरी टीम की होती है, लेकिन मैन ऑफ द मैच तो किसी एक को ही मिलता है ना, तो उसी तरह से मैन ऑफ द मैच इस केस में इस वीडियो को जाता है। तो दोस्तों बड़ी बात इसमें थी टाइमिंग। इस वीडियो की टाइमिंग और ट्रेंड से रिलेटेड था ये वीडियो। इस चैनल पर इससे पहले भी कई अच्छे वीडियोस हैं, इससे भी अच्छे वीडियोस मेरी नज़र में जो मुझे पर्सनली अच्छे लगते हैं इस वीडियो से, लेकिन उनको इतने अच्छे व्यूज़ नहीं मिले क्योंकि वो मैं सही टाइम पर नहीं बना पाया। फॉर एग्जाम्पल नाटू नाटू, वो मैं दस दिन बाद बना पाया। तो दोस्तों मूवी रिव्यूज़ और मूवी से रिलेटेड ऐसा नहीं कि सिर्फ आप, अगर आप रिव्यूज़ नहीं करना जानते, आपका शौक नहीं है, या फिर आप नए नए हैं, इतना अच्छा अभी नहीं बोल पा रहे हैं, तो आप चैनल नहीं बना सकते। इससे रिलेटेड और बहुत सारे नीश हैं। चैनल टॉपिक्स पर मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, किस तरह से आप मूवीज़ बिना कॉपीराइट के अपने YouTube चैनल के लिए अपने YouTube वीडियोस में डाल सकते हैं, वो बताया है। तो उस पर डिटेल से बात नहीं करेंगे कि आप किस तरह से रिव्यूज़ वीडियोस बना सकते हैं, पब्लिक रिएक्शन ले सकते हैं, बहुत सारे काम किए जा सकते हैं एक मूवी से रिलेटेड। हम टॉपिक पर रहते हैं, टाइमिंग पर रहते हैं। तो गदर टू से रिलेटेड टाइमिंग एकदम सही फिट बैठी। बहुत कम अभी वीडियोस थे और मुझे बाकी चैनल से थोड़ा वक्त स्पेयर टाइम मिला और मैंने इसे टाइम पर डाल दिया। Second big thing is content itself. Content जोरदार होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने, आपको पता चला और आप सोचें कि यार और कोई नया डाल दे, उससे पहले मैं कुछ ना कुछ करके डाल दूं, तो वह कुछ ना कुछ नहीं करना। जब आपके वीडियो में कोई जाए तो उसे लगना चाहिए कि भाई उसकी तसल्ली हो गई है, जो चीज़ वो देखना चाहता था वो उसे वहाँ मिल गया है। अदरवाइज क्या वे लोग जो अभी कंटेंट बनाने में लगे हुए हैं, वेट कर रहे हैं, एडिट कर रहे हैं, बेवकूफ़ हैं? जी नहीं, उन्हें ये तो पता है कि उन्हें टाइम पर कंटेंट देना है, लेकिन उन्हें ये भी पता है कि ज़बरदस्त कंटेंट देना है। तो जो एक नेचुरल टाइम, एक जेन्युइन टाइम उस कंटेंट को बनाने में लगता है वो तो लगे ही लगे। कंटेंट अच्छा बनना चाहिए। ट्रेंड का पता आप किस तरह से कर सकते हैं उस पर भी आपको कुछ एक खास वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। यहाँ पर हम इन जनरल बात कर रहे हैं, इस चैनल की केस स्टडी कर रहे हैं कि एक सिंगल वीडियो ने पंद्रह हज़ार घंटे, एक वीडियो से भाई साहब पंद्रह हज़ार घंटे, एक वीडियो से दो हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर, एक वीडियो ने ही चार हज़ार घंटे का, देखिए कहाँ पंद्रह हज़ार कहाँ चार हज़ार, वो क्राइटेरिया पूरा कर दिया। और ऐसा सिर्फ एक चैनल इस केस में नहीं हुआ है, हमारा एक और चैनल मिस्टर इंडियन बेकर, वहां भी हमने सात वीडियोस में ही चैनल मोनेटाइज करवा लिया था। तो दोस्तों किसी भी चैनल को जल्दी मोनेटाइज करवाने का रामबाण है ट्रेंडिंग टॉपिक पर क्वालिटी कंटेंट। इससे जुड़े और कई सारे सवाल, कैसे पता चलेगा ट्रेंड का, क्वालिटी कंटेंट कैसे होगा, अच्छी एडिटिंग कैसे करेंगे, चैनल कैसा हो, टॉपिक कैसा हो, वीडियो का टॉपिक कहाँ से ले, शूट कैसे करें, लाइट कैसी हो, सब कुछ सब कुछ आपको इस चैनल पर मिल जाएगा। प्लीज़ चैनल पे ज़रूर विजिट करें और बताएं कि आज का ये कंटेंट, ये वीडियो कैसा लगा। इसी तरह की वीडियोस पाते रहने के लिए हमारा चैनल YTInside जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बस इतना ही। जय हिंद।